आप सभी का एक बार फिर स्वागत है एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ फरहान। arvind kejriwal का हिंदुत्व का सफर क्या आरंभ हो गया है? क्या दूसरी भारतीय जनता पार्टी के रूप में वह सामने आ जाएंगे? जब पहली बार वह चुनाव लड़ रहे थे तो कोई भी धार्मिक मुद्दा नहीं था, कोई मंदिर मस्जिद नहीं थी, यहां तक कि शाही इमाम को भी उन्होंने नकार दिया था और कहा था कि आपके गठबंधन की हमें आवश्यकता नहीं है। इस बार भी उन्होंने किसी भी दल के साथ गठबंधन नहीं किया, अलग अपनी पार्टी से चुनाव लड़े, यानी कि अकेले ही चुनाव लड़े। भारतीय जनता पार्टी जिस तरह अकेले चुनाव लड़ने को बड़ी बात मानती थी, सामने यदि गठबंधन होता है उसे खिचड़ी सरकार कहा जाता था, तो इस वक्त भारतीय जनता पार्टी भी खिचड़ी सरकार बनाने के मूड में थी, जिस तरह दिल्ली में चुनाव लड़ रही थी और भारतीय जनता पार्टी जिस तरह अकेले लड़ने की बात करती थी, उस तरह arvind kejriwal लड़ते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन इन चुनावों में जो अलग बात देखने को मिली वह यह थी, हनुमान मंदिर पर जाना, जीतने के बाद भी हनुमान मंदिर जाना, एक धर्म को बार-बार आगे लाना, यह बात कहीं ना कहीं उंगलियां उठा रही थी। लेकिन इस बात से arvind kejriwal को किसी भी प्रकार का झटका नहीं लगा है, बल्कि जितना भी मुस्लिम बहुल आबादी थी उसका सारा वोट आम आदमी पार्टी को ही आया है। अतः पांच उम्मीदवार थे मुस्लिम, उन सभी ने प्रचंड वोट से जीत दर्ज की। इस दौरान हम बता दें कि saurabh bhardwaj हैं, विधायक हैं आम आदमी पार्टी के, उन्होंने कहा है कि अब उनके क्षेत्र में सुंदरकांड होगा, हर महीने पहले मंगलवार को वह अपने क्षेत्र में सुंदरकांड करवाएंगे, वहां पर लोग शामिल भी होंगे। तो अब फिर यह बात उठ रही है कि क्या आप हिंदुत्व के मुद्दे पर आ रहे हैं? क्या अब आपसे सेकुलरिज्म की वह राजनीति बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रही है? और क्या यह भारतीय जनता पार्टी के लिए खुशी की बात है कि एक अन्य दल फिर हिंदुत्व की राह पर आ रहा है? बिल्कुल खुशी की बात नहीं है। एक आपके खिलाफ ऐसा व्यक्ति खड़ा हो रहा है कि जो सेकुलरिज्म के नाम से जाना जा रहा था, विकास के नाम से उसे जाना जा रहा है, उसे वोट भी प्राप्त हो रहा है और साथ में वह हिंदुत्व के एजेंडे पर भी खेलता हुआ नजर आ रहा है। arvind kejriwal की हम यहाँ आलोचना नहीं कर रहे हैं, बल्कि arvind kejriwal की यहाँ होशियारी है कि वह विकास के साथ साथ उस हिंदू वोट बैंक को अपनी तरफ करना चाहते हैं जो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का फिक्स वोट बैंक है, फिक्स है कि किसी भी हालात में, देश की कुछ भी हालात हों, किसी भी तरह की व्यवस्था बनी हो, लेकिन उस व्यक्ति का वोट भारतीय जनता पार्टी को ही जाता है। तो क्या arvind kejriwal अब हिंदुत्व का एजेंडा चलाकर भारतीय जनता पार्टी को बिल्कुल खत्म करने वाले हैं? यह भारतीय जनता पार्टी का अंत हो सकता है यदि arvind kejriwal ने हिंदू वोट बैंक को साध लिया। विकास की राजनीति के साथ साथ यदि वह हिंदुत्व का कार्ड चल रहे हैं, जिस तरह वह शाहीन बाग भी नहीं गए प्रदर्शनकारियों के पास, तो यहाँ मुस्लिम समुदाय के लिए भी एक परेशानी हो सकती है, लेकिन यहाँ सबसे बड़ी बात परेशानी भारतीय जनता पार्टी के लिए होगी, जो हिंदुत्व का कार्ड खेलती थी। अब उसके सामने भी चुनौती देने के लिए हिंदुत्व का कार्ड खेला जा रहा है, लेकिन विकास को जोड़कर विकास के नाम पर वोट मांगा जा रहा है और हिंदुत्व वोट बैंक को अपनी तरफ किया जा रहा है। तो सुंदरकांड की बात हो गई या हनुमान मंदिर जाने वाली बात हो गई और शाहीन बाग ना जाना हो arvind kejriwal का, इस बात से आपको क्या लगता है? क्या वह हिंदुत्व के रास्ते पर चल रहे हैं? हिंदुत्व वोट बैंक की राजनीति करते नजर आएंगे arvind kejriwal भविष्य में? इस संबंध में अपनी राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। कार्यक्रम को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।